सम्राट चौधरी और Tejashwi Yadav, वो दो नाम जो बिहार की राजनीति में अभी इतने प्रभावी हो चुके हैं कि आप किसी भी पार्टी के नेता के पास जाकर अगर पूछिएगा कि हमको बिहार की राजनीति का सबसे बड़ा नाम बताइए, तो वो बस दो नाम लेगा, पहला Tejashwi Yadav का और दूसरा सम्राट चौधरी का। पहला Tejashwi Yadav क्यों और दूसरा सम्राट चौधरी क्यों, इसी बात का विश्लेषण आज के इस वीडियो में हम करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे भाजपा ने कैसे सम्राट चौधरी को लालू यादव के सुपुत्र के सामने समानांतर खड़ा कर दिया, जो कभी बिहार के लोगों ने और कुशवाहा समाज के लोगों ने भी कभी सोचा नहीं होगा। और उसके बाद Tejashwi Yadav के उस बात का विश्लेषण होगा जिसमें आपको हम कंपैरिजन करके ये बताएंगे कि कैसे सम्राट चौधरी और Tejashwi Yadav में समानताएं हैं, उसके बाद डिफरेंशिएशन भी है और उसके बाद ये क्या तय करता है कि कौन बिहार का अगला मुख्यमंत्री होगा। Tejashwi Yadav से अगर हम शुरुआत करें तो Tejashwi Yadav उस लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं जिस लालू प्रसाद यादव के बिना बिहार की राजनीति की कल्पना नहीं हो सकती है। उसके बाद Tejashwi Yadav वो भी नेते हैं जिन पर भ्रष्टाचार का इतना आरोप है कि बच्चा भी उठकर कह देता है कि चारा चोर का बेटा क्या ही बिहार को बदलेगा। और उसके बाद Tejashwi Yadav पर इस बात का भी आरोप है, आप कह लीजिए कि कटाक्ष होते हैं कि जिसका पिता पंद्रह साल तक एक राज्य का मुख्यमंत्री रहा वो आदमी नौवीं फेल कैसे रह गया। इन तमाम बातों का कंपैरिजन जब आप सम्राट चौधरी से करेंगे तो सम्राट चौधरी लालू प्रसाद यादव जैसे बड़े नेता के बेटे तो नहीं है, लेकिन शकुनी चौधरी भी कोई छोटे नाम नहीं थे। अगर कुशवाहा समाज की राजनीति की बात की जाए तो शकुनी चौधरी भी अपना एक ओहदा रखते थे, सांसद रहे, विधायक रहे, मंत्री रहे और उसके बाद शकुनी चौधरी का नाम आज भी लोग जब लेते हैं तो अदब के साथ लेते हैं। जो दूसरा एग्जाम्पल हमने Tejashwi Yadav के लिए दिया था उसमें हमने कहा था कि Tejashwi Yadav पर आरोप लगता है भ्रष्टाचार का। कहा जाता है कि जब तेजस्वी की मूछें नहीं उगी थी तभी वो करोड़ों संपत्ति के मालिक बन गए थे। लेकिन अगर सम्राट चौधरी की बात की जाए तो पब्लिक डोमेन में कम से कम ऐसी कोई बात नहीं है। सम्राट चौधरी को लोग भ्रष्टाचारी नहीं कहते हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ा आरोप हमने आपको बताया कि Tejashwi Yadav को लोग नौवीं फेल कहते हैं, जिसके चलते कहीं ना कहीं तेजस्वी की छवि जो है वो धूमिल होती है। ऐसा सम्राट चौधरी के साथ कम से कम नहीं है। सम्राट चौधरी का जो व्यक्तित्व है, सम्राट चौधरी का जो चरित्र है लोगों के नजर में, वो एक ऐसे मुखर नेता का है जो नीतीश कुमार को भी कुछ समझता नहीं है। नीतीश कुमार हो, कोई अध्यक्ष साहब कुर्सी पर बैठे हुए हो किसी सदन में, सम्राट चौधरी किसी को भी टोकने और रोकने से डरते नहीं है। आज भाजपा ने सम्राट चौधरी को Tejashwi Yadav के समानांतर खड़ा कर दिया है। सम्राट चौधरी जिस दिन दिल्ली से आए थे और भाजपा कार्यालय में जाकर पदभार ग्रहण कर रहे थे प्रदेश अध्यक्ष का, उस दिन पटना के सड़कों पर पोस्टर लगा था कि बिहार का योगी आ गया, एक अने मार्ग खाली करो। उसके बाद सम्राट चौधरी के लिए यह भी कहा गया कि अब सीएम कैंडिडेट अगर भाजपा किसी को बनाएगी तो वो सिर्फ और सिर्फ सम्राट चौधरी ही होंगे। और उसके बाद इस बात का डिस्कशन और डिबेट शुरू हो गया कि क्या Tejashwi Yadav के सामने एक मुखर और युवा चेहरे को भाजपा ने लॉन्च कर दिया है।
सम्राट चौधरी और तेजस्वी यादव की बात अगर आप किसी राजनीतिक पंडित से या राजनीतिक विश्लेषक से करेंगे तो आपको इतना भर मालूम पड़ेगा कि दोनों अपने अपने क्षेत्र के वो धुरंधर हैं जो किसी भी पद पर पहुंचने की काबिलियत रखते हैं, और हो सकता है कि इन्हीं दोनों के बीच आने वाले 2025 में सीएम की कुर्सी को लेकर रेस हो। बाकी सम्राट और तेजस्वी में जीतेगा कौन, ये हम और आप तय करेंगे वोट देने के वक्त, और जो जिसको वोट देगा वो हो सकता है नेता बन जाए। लेकिन सम्राट फिलहाल तेजस्वी के लिए मुसीबत तो बने हुए हैं और सम्राट ही तेजस्वी के लिए वो मुसीबत बनेंगे जो तेजस्वी ने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। आपकी जो प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मेरा नाम प्रशांत राय है, हम फिर जल्दी मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।